पुलिस को मिले बड़ी काम्याबी मुखबीर की सूशना पर पुलिस ने पकड़ी दोसो पचासी शराब की पेटियां दो आरोपी गिरफतार तीन फरार यहां योगी सरकार की राज में मानो यूपी पुलिस पस्त नजर आ रही थी यूपी में अपरादियों के होसले इतने बुलंद होने लगे थे कि वो कभी भी कहनी भी आसानी से घटना को अंजाम देकर फरार हो जाते थे और यूपी पुलिस की कारशेली को ठेंगा दिखा जाते थे मगर अब पिछले दिनों से योगी सरकार के कड़े निर्देशों के बाद पुलिस शायद जाग सी गई है और अपरादियों पर अपनी पकड मजबूत कर रही है ऐसा ही ताजा मामला संभल में सामने आया है जहां पुलिस को सूचना मिली कि हरियाना से आ रही एक टाटा मैजिक में कुछ शराब की पेटियां आ रही है जिसे कुछ लोग एक बंद भट्टे में हरियाना से लाई गई शराब की द्वाहन को चेक किया है शराब में कुछ नशिला पदार्त मिला रहे हैं ये सुनकर पुलिस तुरंत हरकत में आई और घटना स्थल पर पहुंची जहां पर कुछ लोग शराब में कुछ मिला रहे थे पुलिस को देखकर तीन आरोपी भागने में काम्याब हो गए जबकि पुलिस ने दो सो पचासी पेटी शराब सहीद दो आरोपियों को गिरफतार कर लिया है थाने के CEO ने ये भी बताया कि ये लोग हरियाना की कमपनी से सस्ती कीमत में शराब लाते थे और संभल में एक स्थान पर शराब में कुछ मिला कर मोटी कमाई कर रहे थे एवं लोगों की सिहत से खिलवाड कर रहे थे उत्तर प्रदेश ही नहीं सारे देश में पुलिस अगर चाहे तो सारे अपराध ही गायब कर सकती है और आशा करना चाहिए कि पुलिस इसी तरह से काम करती रहेगी और अपराधियों पर नकेल अवश्य लगेगी संबल से प्रदीव मिश्टा की रिपोर्ट इंडिया आप तक नियूज के लिए आप देख रहे हैं इंडिया आप तक समचार सचाई से कहराई तक खबर पहुचाए आप तक